हेलो प्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल इस वेडिंग सेजन में आज हम करेंगे एक लड़की का ब्रैडल मेकप तो बिना किसे देरी के आये वीडियो को स्टाइट करते हैं और देखते ही इस एनिमेशन ब्रैडल मेकप को तो इस क्यूट लड़की के आने से हमाया मेकप स्टा मेक ल6 पेट है से हैं तॉ पढ़र हमिसक आखो के आबड़ो को और हम आगे का प्रसेस करेंगे निए देखिए हम इस इसको इसको एक स्टा बाल को हम अधाएं कि अंदर प्लकर से इसको स्टा बाल को रिमूव करेंगे ब्यूटी इस पेन वेरी किसे ने सही कहा है कि ब्यूटी पेन ही है जितना लड़की है सुन्दर लगने में अपने लेकी किस तरीके से दर्द को बरदास करती है एक पैंसिल से हम इसकी आइब्लो को अच्छा शेप देंगे दें हम एक लड़की की खुफशूरती इसके सुन्दर आखों से ही मानी जाती है संहां उसके अब्रो सुन्दर ना लगे उसके खुर्पशूरती थोड़ा कम ही होती है चली स्टार्ट करते हैं इसके सुन्दर सी अब्रो हमने ड्रॉ कर दिया देने से हम शेव दिये दिते हैं दोनों तरफ ही ऐसा करना है अब दो कांटोर स्टिक लेनी है जिससे हमें जो चेहरे पर यह पैची पैची स्किन दीख रहे हैं इसे हमें इवन टोन करना है के लिए हम थोड़ा पिंक कलर का आई की नीचे एंड देन ग्रीन के अंकों के थोड़ा और एक्स्ट्रा नीचे अप्लाई करेंगे ताकि जब इ इस तरीके से में दोना तरफ इस ग्रीन कलर की स्टिक को अप्लाई करना है जब गर्ल्स एक ब्राइडल मेकप या अधर कोई मेकप करती है तो उसको सुन्दर लगने के लिए बहुत लंबे प्रोसेस से गुज़रना पड़ता है मुझे लगता है कि यह बात बॉस नहीं तो यह हम स्किन को किने स्मूथ टेक्ष्यर देंगे अब दन हमें एक लिक्वीट फांडेशन लेंगे जिससे हम इसके स्किन तोन को मताभ बैलेंस कर सके इसके रियल इसकिन एंदेन जिसके जो हमने अप्लाई कि हैं कांटोर्स्टिक और फांडेशन दोनों को मैंक्स तकि इसके नहीं करें फिनिशिंग लुक में आए एकदम स्मूद कांट्रस्टी लगे ब्लेंड करेंगे इस तरीके से ब्लेंड करेंगे इस तरीके से ब्लेंड करना है पाउंटेशन को करेंगे इसको मैं प्लेंड करेंगे एक आइब्रों के नीचे भी थोड़ा इसको अप्लाई करेंगे फाउंडेशन को ताकि हम जब आई मेकप करें तो हमारा आई मेकप ब्यादर फैल है नहीं वह एक तुम पकड़ के रखेंगे आई में आई को तैना ब्रेस के मतर से कुछ प्रेशिंग टच देंगे आपो में भी वह एक पाउडर का इस्तमाल करना है तन हम एक आई शाड़ प्लैनेट लेंगे और इससे हमें इसकी स्किन टोन के अकॉर्डिंग ही आई कलर लेना है और इसकी आई प्लाई करना है देखिए पिंक कलर में भी गयर्स का बहुत ही सु इसकी चैर होता है सबसे पहले हम पिंक हिसके इसका अकों पर, इसके रहें का इसका उप में ता को थे दो被 अच्वेश नहीं आखों के नीचे भी हमें थोड़ा सा टेश करना है कलर्स को अब एक पैंसिल से हम इसकी आइब्रो पैंसिल के तुम करेंगे आखों में अभी काजल भी लगा जूंगे देर हम मस्कारा करेंगे आखों को अब कलर करने के लिए उपर और नीचे दुनों तरफ अब देन हम आखों को एक पर्फेक्ट लूग देने के लिए इस तरीके से में ग्लू करा लगा के तब इसकी आखों के आप बोस्पेमें इसकी करना है कि दून तरफ करना है मैं ऐसा अब देकिस कि आखे किती खुबसूरत लगने लगी है अब देन हम कॉर्नर में यह पिमी नीचे आखों के नीचे भी हमें आखों के नीचे भी हमें आइल टिप्चल आइलस्टिस का इस्तमाल करना है महीन काम होता है जिसे हमें बहुत सदहाणी से करना होता है देन लूस पाउडर लेंगे लिक्ताम ड़ला लेंगे — अग्तम ड़ला लूस पाउडर लगाएंगे मैं भी यह ब्लशर है मुझे लगता है इससे के घोटों को गुरावी गुरावी सब पील आएगा अब यह जो है लूस पाउडर है जो हमें इसके स्किन पर अप्लाई करना है ताकि इसका जो मेक अपर काफी देर तक लॉंग लास्टिक रहे और श्थी करें बहुत ही अच्छे से जोऊप्लाई करेंगे और देन हम इसके ड्रस को सभी करेंगे और इसके बालों को ट्राइप करेंगे और पहले क्यूट सी कलर की लुपिस्टिक से मुष्कली निवर को प्लेंगे हम सब्स्रें ऐरिंग गो और इसका पाइनल लूट दिखिए आप इसका फाइनल लुक देखिए बहुत गुपसूर है उमीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल न भोलें थैंक्स पॉर वाचिंग